हकीम साहब से मुझे लगभग डेढ़ साल हो गया। बस उनकी दवाइयाँ इसी तरह फ़ायदा करती रहें और उनको बहुत बहुत धन्यवाद जो हम लोगों का ख्याल रखते हैं वो इतना।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, आज हमारी टीम पहुंची है एक और दर्शक के घर जो Sehat Aur Zindagi कार्यक्रम का हिस्सा ही नहीं, एक फैमिली मेंबर भी हैं। आप सभी से मैं मुलाकात कराना चाहूंगी उन्हीं दर्शक से जो खुद का ख्याल तो रखते ही हैं, साथ ही साथ हकीम साहब के बहुत सारे नुस्खे भी अपनाते हैं। तो चलिए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है मैम आपका बहुत बहुत।
नमस्कार।
मैम, सबसे पहले तो आपके बारे में ही जानना चाहेंगे, आपका नाम क्या है, आप कहाँ रहती हैं, आपकी उम्र क्या है, आपकी फैमिली में कौन-कौन है?
जी, मेरा नाम बबिता पांडे है। मैं 47 एज की हूँ और मेरी फैमिली में मेरे हस्बैंड, मेरी बेटी और मैं हूँ, तीन लोग।
जी, वो क्या करते हैं और आपका प्रोफेशन क्या है? क्या आप एक हाउसवाइफ हैं या फिर आप वर्किंग वुमेन हैं?
जी, मैं टीचर हूँ, मेरे हस्बैंड भेल में हैं और बेटी टेंथ क्लास में पढ़ रही है।
जी, तो मैम आपको क्या कुछ बीमारी थी, आपने क्या कुछ ट्रीटमेंट फॉलो किया, आप हकीम साहब से कैसे जुड़ी?
जी मैम, मुझे urticaria है और कुछ हार्ट में भी प्रॉब्लम है।
और दवाइयाँ आपने कौन-कौन सी इस्तेमाल की हैं और ये बीमारी आपको कितने वक्त पुरानी है?
बीमारी मैम ये 25 ईयर से है मुझे और दवाइयाँ इस समय मेरी एक ईयर चल रही है, बी केयर चल रही है, तुलसी प्लस चल रही है।
हम्म। हम्म हम्म जी, कितने सालों से हकीम साहब से जुड़ी हुई हैं?
हकीम साहब से मुझे लगभग डेढ़ साल हो गया।
कैसा महसूस कर रही हैं, आराम है आपको?
हाँ जी, आराम है मुझे।
जी, इससे पहले कोई ट्रीटमेंट आपने फॉलो किया है?
जी, किया था, होम्योपैथिक भी किया था और एलोपैथिक भी किया था। दोनों में कुछ कुछ आराम हुआ, लेकिन मतलब पूरी तरह से आराम नहीं हुआ।
तो ये विश्वास मैम कैसे आया आपको? क्योंकि अक्सर हम तो देखते हैं कि लोगों को अगर आराम चाहिए तो वो तो उस ट्रीटमेंट की तरफ जाते हैं जो उन्हें बहुत जल्दी रिलीफ कर दे। तो एक भरोसा और यकीन होना बहुत ज़रूरी है। तो वो भरोसा, वो यकीन कैसे आया कि हकीम साहब के अब नुस्खे अपनाने हैं या हकीम साहब ने जो मेडिसिन बताई है वही हमें अपनानी है?
हकीम साहब की बातों पे विश्वास हुआ मुझे।
तो फिर आपने कौन-कौन सी दवाइयाँ तो खाई थी, क्या आपने और लोगों की भी मदद की है, उन लोगों तक भी ये दवाइयाँ पहुँचाई हैं, उन्हें बताया है?
जी जी, और लोगों की भी, रिश्तेदारों की भी चल रही है और मेरे पड़ोसियों की भी चल रही है दवा।
जी, उनके रिजल्ट्स कैसे हैं, आराम है?
अच्छे रिजल्ट अच्छे, जी रिजल्ट अच्छे हैं।
अच्छे रिजल्ट हैं। तो हकीम साहब को लेके कुछ कहना चाहेंगे आप?
जी जी, बस उनकी दवाइयाँ इसी तरह फ़ायदा करती रहें और उनको बहुत बहुत धन्यवाद जो हम लोगों का ख्याल रखते हैं वो इतना।
जी मैम, Unani ट्रीटमेंट अक्सर लोग सोचते हैं कि बहुत लंबा ट्रीटमेंट है, आपको ऐसा लगता है कि ये बहुत लंबा ट्रीटमेंट है या फिर हमें थोड़ा सा सब्र रखना चाहिए, थोड़ा सा संयम रखना चाहिए और जब तक आराम नहीं मिलता है तो एक थोड़ा वक्त हम दे दें तो शायद हम आराम पा भी सकते हैं और क्या पता जड़ से ये बीमारी हमारी ख़त्म भी हो सकती है। इसको लेके क्या कहेंगी?
नहीं मैम, अगर देखिए जड़ से ख़त्म करनी है बीमारी को तो फिर सब्र रखना पड़ेगा।
जी जी।
अगर बीमारी को तुरंत के लिए ख़त्म करना है तो तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर जड़ से ख़त्म करना है तो सब्र रखना पड़ेगा।
तो ये सब्र आपने रखा हुआ है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल। चलिए, आपकी मुस्कान बता रही है कि आपको कितना रिलीफ मिला है हकीम साहब के नुस्खे अपना के, और हम यही आशा करेंगे कि आप ऐसे ही स्वस्थ रहें, सेहतमंद रहें और बीमारियों से आप बहुत दूर रहें। जो दर्शक आपको देख रहे हैं उनको क्या कुछ कहना चाहेंगी, क्या वो Unani ट्रीटमेंट अपना सकते हैं?
जी जी बिल्कुल, मैं यही कहूँगी कि वो लोग भी Unani दवाइयाँ अपना अपनाएं और स्वस्थ रहें।
बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया मैम, आपने अपना वक्त हमें इतना कीमती दिया, आपने अपने घर हमारी पूरी टीम को आमंत्रित किया, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो दर्शकों, ये थी हमारे साथ बबीता जी जो लखनऊ में रहती हैं। एक बार फिर से आप सभी के साथ मैं हाजिर होंगी एक और नए दर्शक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।